आज मैं बना रही हूँ ब्रेकफास्ट में साउथ की बहुत ही पॉपुलर और एकदम ट्रडिशनल रेसिपी इडिया पम और वाइट कुर्मा बहुत ही स्वाधिश लगती है और इतनी ज़्यादा हेल्दी है ना कि आप इसे अक्सर बना करके खाएंगे और ये जितनी देख जरूर से ट्राइ कीज़ेगा आपको बहुत पसंद आएगा सिंपल सी रेसिपी है ना तो आप इसे ब्रेकफास्ट में भी सिर्फ आधे घंटे में बना करके रेडी कर सकते हैं और बच्चों को भी बहुत पसंद आती है अब युको तो ये नूडल्स की तरह लगती है तो तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया एक आलू जिसे मैंने यहाँ पर छोटे छोटे टुकडों में काट लिया है साथ ही गाजर लिया है उसे भी मैंने इसी तरह से मतब छोटे छोटे टुकडों में कर लिया है कुछ बीन्स लिया है तकरीबन 7-8 उसे भी मैंने यहाँ प और गाजर यह सारी चीजे इसमें एड कर देंगे और इसे बॉल करेंगे तो आप चाहें तो किसी पतीले में भी कर सकते हैं या फिर मेरी तरह एक सीटी लगा सकते हैं इसे बहुत ही जल्दी से यह रेडी हो जाते हैं तो एक कप पैनिया पर पानी एड़ गया साथ ही एक जाएंगे होमस्टे वेगरा में रुकेंगे होटल वेगरा में रुकेंगे न तो उधरना यह रेसिपी जादा आपको खाने के लिए मिलेंगी इडियप पंप पुंडू बहुत स्वादिश लगती है साथ ही साथ हैल्दी भी होती है तो मैंने यहां पर डेड कप पानी लि एक कप है और यह मार्केट वाला ही चावल का आटा है टेस्ट के कार्डिंग मैंने इसमें आधा छोटा चमश नमक आड किया है दोनों को मिक्स कर लेंगे और पानी मिहां पर बॉयल आ गया है तो हम इसे बंद कर देंगे और थोड़ा थोड़ा करके पानी यहां पर जो रा है ना तो आधा कप ही मोश्री पानी लगेगा बढ़ ध्यान रखें देखिए इस तरह से यहां पर इसमें बाइंडिंग से आने लगी है भुरभुरी सी रहेगी जब आप इसे मिक्स करेंगे लेकिन जैसे आप इसे हाथों से चुएंगे ना तो इसमें अच्छी सी बाइं किया है और वापस से इसे एक दो मेंट तक के लिए गूत लेंगे देखिए यहां पर आटे को ना एकदम सॉफ्ट लगा करके तयार करना है बहुत ज्यादा टाइट भी नहीं करना और बहुत लूज भी नहीं रखना है आटा लग गया है तो इसे ढखके रख देंगे पां किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं इधर तो बहुत सारी चीजों में यह मिलता है अच्छा भी लगता है खाने में तो मैंने यहां पर नारियल लिया है और इसके मैंने छिलके उतार लिये हैं तक्रीबन हमेना 3x4 cup नारियल कर इस्तमाल करना है बहुत ज्यादा कॉएंटिटी नारियल और दो हरी मिल्चे साथ ही इसमें आड़ कर देंगे चार से पांच काजू एक चमश सौंफ और दो हरी लाइची तो मैं यहां पर इसे हलका सा रोष्ट कर रही हूं टेस्ट बहुत बढ़ जाता है बहुत लोग इसे डाइट ली ऐसे ही ग्राइंड कर देते हैं पानी आड़ कर देंगे और इसे एकदम फाइन पिस लेंगे तो जो सौंफ है ना वो जरूर से आड़ कीजेगा इसमें इसका टेस्ट बहुत इंपोर्टन है और बहुत जादा अच्छा भी लगता है खाने में तो सौंफ को स्किप मत कीजेगा बहुत लोग इसमें जो पड़ा एक चमश सौफ और कुछ कड़ी पत्ते इसमें आड़ कर देंगे दस से पंद्रह और जो सबजियां हमने बॉयल करके रखी ती ना अब वो इसमें आड़ कर देंगे तो आप इसमें मन पसंद की सबजियां और भी आड़ कर सकते हैं मैं यहां पर थोड़ा सा यह मैं अल्रेडी फुल गोवी को जब भी ले करके आती हूँ ना तो मैं इसे क्लीन करके और हलका सा ब्लांच करके रख देती हूँ ताकि मुझे जब यूज करना हो ना तो मैं आराम सी यूज कर सकूँ और इधर मैंने लिया फ्रोजन वाले मटर यह वन वाइ फोर कप के क इससे टेश्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है आपना इसे राइस के साथ भी खा सकते हैं बहुत यमी लगता है थोड़ा सा पानी मैंने मिक्सर के जार में भी एड़ कर दिया था और इसमें हम एड़ कर देंगे जितनी ग्रेवी आपको रखनी हो उस हिसाब से पानी आ और बिना मसाले वाली ग्रेवी आप ट्राइ कीज़ेगा बहुत पसंद आएगा अब बना लेते हैं एडियपम तो मैं यहाँ पर इसे इडली स्टेंड में बना रही हूं आप चाहें तो किसी भी प्लेट में बना सकते हैं इडली स्टेंड में यह थोड़ी छोटी छोटी कीज़ेगा जो हमने आटा गुत के रखा था ना वो इसमें एड कर देंगे थोड़ा सा सिलिंडर का सेब देते हुए से एड कर दे इसमें और इसे अच्छे से टाइटली आप यहाँ पर लगा सकते हैं अगर आपके पास यह सेव में कर नहीं हो ना तो किसी भी आपाइपि निकाले ना तो यह बहुत यासानी से निकल जाए एकर करके हम सारे इडियपम इसी तरह से बना करके तयार कर लेंगे आपको बस क्या करना ना राउंड राउंड घुमाना है और इडली का सेब दे देना है इस तरह से छोटे छोटे बहुत क्यूट से लगते हैं देखने मे देखिए मैंने यहाँ पर इसमें जो छोटे वाले इडियपम है वो बना करके तयार कर लिये हैं आप चाहे ना तो बड़े प्लेट में भी बड़ा बड़ा बना सकते हैं इधर दोनों तरह के मिलते हैं दोनों तरह के बनाए जाते हैं आपको जो पसंदो आप उस साइज मे बना सकते हैं पहले मैं जहां रहती थी ना उसके नीचे यह एडियपम नाम की सौप थी और वहां बहुत स्वादिश डियपम अपम मिलते थे जनरी हम लोग ब्रेकवास्ट में मंगा करके खाते थे बहुत ही अच्छा लगता था लेकिन आप चाहें तो इस तरह से घर में बनाईएगा बहुत पसंद आएगा उसके बाद हम क्या करेंगे ना किसे डाल देंगे इटली स्टैंड में और दस मिर्ट तक के लिए इसे श्टीम कर लेंगे मीडियम फ्लेम पर दस मिर्ट में अच्छी सी ट्रांसलूसेंट सी हो जाती है थोड़ी और थोड़ी सी मतब इ यहां पर इडिया पम को निकाले और गर्मा गर्म सर्व करें जैसे हम इटली वेगर निकालते हैं वैसे यह बहुत ही आसानी से निकल जाती है और आप देख सकते हैं इसके जो नूडल से कितने खीले खीले और फलफी बन करके तयार हुए हैं तो आप इने सर्व करें वाइ उसके बाद आप इसे ऐसे राइस के साथ कैसे खाते हैं हम लोग वैसे ही खा सकते हैं मिलती हूं नेक्स लाग में तब तक के लिए बाइ बाइ और वीडियो कैसी लगी जरूर से बताईए